चंदर शिकर आजाद पर मायवती का बहुत बड़ा हमला पहली बार मायवती ने आजाद पर तोड़ी चुपी चंदर शेखर पर भेंजी ने कर दिया सबसे बड़ा वार बहुजन समाच पार्टी की राष्ट्य अधिक्ष मायवती ने भीमार्मी चीफ चंदर शेखर आजाद पर पहली बार खुले मन्द से बहुत बड़ा हमला किया है यूपी के बिचनोर में चुनावी रैली के दोरान बसपा धिक्ष ने चंदर शेखर आजाद का नाम लिये बिना ही उन्हें चारो खाने चित कर दिया बैंजी ने इशारो ही इशारो में चंदर शेखर आजाद पर सबसे बड़ावार किया रोधी पार्टियों ने तो काफी संखन बना डाले काफी छोटी छोटी पार्टिया बना डाले और किसलिए कि जब चुनाव हो पार्लेमेंट असमली का तो बीच पी को चुनाव हराने के लिए इनका बोड़ बातने के लिए तो जो छोटे छोटे संखन पार्टियां अपने उमीदवार खड़े करवा देते हैं तो ताकि दलितों का बोर्ट बढ़ जाएं ऐसा हमें आपके नगीना सुरक्षित लोगसबात की सीट पर भी देखने के लिए मिल रहा है इसलिए मेरा आप लोगों से यह कहना है यह जो छोटे-छोटे संक्षन बने हैं छोटी-छोटी पार्टियां बनी हैं इनका कोई मकसद चुनाग जीतना नहीं है इनका मकसद बीएसपी का जो बेस बोर्ट है दलित बोर्ट उसको बाट कर तो बीएसपी के कंडिडेट को हराना है और दूसरी पार्टियों को जिताना यह इनका केवल मकसद है इसलिए मेरा ख देना है यदि एक भी बोट दे दिया तो फिर इसका फाइदा दूसरी जातिवादी पार्टियों को मिल जाएगा इसलिए आप लोगों को एक एक बोट आप लोगों को बहुजन समाज पार्टी के उमीदवाद को देना है आपको बता दें कि चंदर शेकर अजाद इस समय यूपी के नगीना से लोकसवा चुनाव लड़ रही हैं लेकिन बसपादेक्ष मायवती के इस हमले ने अजाद की मुश्किले जरूर बढ़ा दी होंगी क्योंकि दलित वोट बैंक में सेंद लगाना अब अजाद के लिए आशानन भी चंदर शेकर अजाद पर बड़ा हमला बोल चुके हैं साथियों ये भी तरीका होता है बड़ ये कभी बीएसपी का तरीका नहीं था कभी भी बीएसपी के लोग सड़क पे उतर कर किसी से लड़ाई जगड़ा नहीं करें हमारे लोगों ने हमेशा सूज बूज और दिमाग से काम लिया पहेंजी ने हमेशा समझाया कि साथियों सड़क पे उतर कर जगड़ा करकर आपको अपके लोगों के लिए नए नहीं मिलेगा आपको अपने समाज के लोगों के बारे में और अपने समाज को जागरूग करके वोट डालके अपने लोगों को तखता में बिठाकर उन लोगों के लिए नयाई मिलेगा। साथियों पिछले कुछ सालों से आप लोगों के पीश में इन विरूधी पार्टियों ने किसम किसम के लोग छोड़ रखे अब नाम लेके उनको बताना क्या उनको हवा देनी की कोई जरुरत नहीं पर वो आप लोगों को कुछ इस तरीकी से बढ़का रहे हैं वो मैं काम करता हूं कि उनके चक्रों में ना पड़ें क्योंकि एक बार आप उनके चक्रों में फढ़के फ़स गए तो फिर वहां से निकालना बहुत मुश्किल होगा साथियो ये आदमी अपने आपको मसीहा बताता है ये आदमी कहता है कि मैं सड़क पे उतरूंगा अपने समाज के लिए आंदोलन करता है जगरता है लड़ता है हमारे युवा साथियों को ले के पहुँच जाता है फिर क्या होता है हमारे युवा साथियों पे मुकदमे हो और इस कारवा में हमारे सभी युवा साथियों पे मुकद्बे दर्ज जड़ता जा रहा है अगर आप पर एक बार मुकद्बा दर्ज हो गया साथियों तो सरकारी नौकरी मिलनों में मुश्किल हो जाएगी रोजगार मिलने में मुश्किल होगा यह आपको आज गरम खून न आपको सत्ता में आने का मौकर नहीं मिलेगा आपको अपने समाज को जागरूप करके अपने पार्टी को मजबूत करके उसको सत्ता में लाकर नियाए और रोजगार मिलेगा साथ में ऐसे नहीं मिलता रोजगार ऐसे नहीं मिलता नहीं साथियों अभी पुछले कुछ दिनों में इस व्यक्ति ने अपनी पूरी जीजान लगा दी कि वह इंडी एलाइंस में घुश जाए किसी तरह अगर इंडी एलाइंस में घुश गए तो भाई अपनी एक सीट निकाल लेंगे विचारा घबराता है कि अपने आप लड़ना प विचारे की किस्मत इतनी खराब कि इंडी एलाइंस में होके भी विचारा बेगर घूम रहा है पूछ रहा है कि साला कोई एक सीट तो देदे भाई अब अपनी खुद की पार्टी से लड़ना पड़ रहा है भाई साहब आज कल जीतने के लिए क्या क्या नहीं कह रहें कि वही बस्पा का प्रत्याशी बहुत कमजोर है वो लड़ नहीं पाएगा हमारे प्रत्याशी जी से आम मुवे आप रिक्वेस्ट करूंब अगी जरा सामने आए आए आप सारी अब बताइए साथियो अगर हमारे प्रत्याशी आपको कमजोर लग रहे हैं अगर आप हमारे आपको हमारे प्रत्याशी किसी भी दोर तरीके से लग रहे हैं कि वो आपके बीच में खड़े होकर आपके हागों के लिए नहीं लड़ सकते तो साथियो आप यहाँ पे अपने हाथ ना उठाएं पर अगर आपको लगता है कि हमारे प्रत्याशी उतने ही मजबूत है जित को आप कैसे देखते हैं कमेंट करके जरूर बताएं आपसे अपील है कि वीडियो को शेर करें और दे न्यूस बीक को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो के आंत में आप से छोटी सी अपील साथ ही अगर आपको The Newsweek का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूँ ही अमबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहें इस QR कोड को स्कैन करें और Newsweek Foundation के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जर्ये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID Newsweek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsweek Foundation अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640 IFSC कोड है YES B 0000-235 बैंक का नाम YES Bank है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें